हेलो there students, कैसे हैं आप सब लोग? मैं मोइन पठान एक बार फिर से आप सब लोगों के सामने, और आज आज हम लोग करने जाने वाले हैं क्या? आज हम लोग करने जाने वाले हैं 14 April 2023 के बहुत important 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 current affairs. I hope कि आप सब लोगों की स्टडीज जो है एकदम धुर्राटे काटते हुए स्मूथली चल रही होगी और प्रतिज्ञा बैच में, प्रतिज्ञा 2.0 में आप लोग एनरोल भी हो चुके होंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं अपन आज का लेक्चर अपना। आप सबको स्वागत करता हूं मैं CUET Adda247 पर, जो कि आप लोगों के लिए लेकर आता है बहुत सारे न्यूज़, बहुत सारे current affairs, बहुत सारे जीके, बहुत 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 सारे एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस, बहुत सारे अपडेट्स, बहुत सारे नोटिफिकेशन, बहुत सारे शॉर्ट्स, हर सब्जेक्ट रिलेटेड वीडियोस, और आप सबकी हेल्प करता है आपका एग्जाम क्लियर करवाने में और एग्जाम्स में आपके मार्क्स को रेज करवाने में। तो क्या आप सब लोग रेडी है? और अगर है रेडी तो फटाफट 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर एकदम रेडी है, करते हैं स्टार्ट। तो देखते हैं आज के हमारे पास क्या क्या न्यूज़ है, है ना। एक बार फिर से आपका CUET Adda247 पर बहुत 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 स्वागत। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर कुछ इस तरीके का है। देखिए क्या क्वेश्चन है हमारे पास। तो हमारे पास क्वेश्चन है हमारे टेलीविजन स्क्रीन में, Who among the following is said to be the new Chief Justice of Tripura High Court? तो त्रिपुरा हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस बन रहे हैं कोई, ठीक है। तो इनमें से कौन है जो त्रिपुरा हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस बन रहे हैं? निम्नलिखित में से किसे त्रिपुरा उच्च न्यायालय का नया मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है हमारे पास justice Aparesh Kumar, justice Arunoday Kumar, justice Paresh Mohanty या जस्टिस नीतीश सिसोदिया। तो फटाफट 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 से आंसर दीजिए बिना रुके और बताइए कि आंसर क्या रहने वाला है। और जिस जिसको लग रहा है कि सर आंसर एकदम हंड्रेड परसेंट सी है तो रॉन्ग है, क्योंकि सी तो सी तो कट्टा ही है बाबू। जस्टिस अरुणोदय कुमार बिल्कुल रॉन्ग, जस्टिस नीतीश सिसोदिया रॉन्ग। आंसर इसका क्या है? जस्टिस अपरेश कुमार। तो जस्टिस अपरेश कुमार को बनाया जा रहा है क्या? जस्टिस अपरेश कुमार को बनाया जा रहा है chief justice of which high court? Tripura high court, ठीक है। आइए इनके बारे में जल्दी जल्दी से इन्फॉर्मेशन लेते हैं और देखते हैं कि क्या क्या इन्फॉर्मेशन इनके इनके बारे में हमारे पास। तो वकीलों के बारे में मैं तुम्हें बताया था कि किसी वकील को देख लो क्या करते हैं, व्हाइट शर्ट, नीचे व्हाइट पैंट या ब्लैक पैंट, ऊपर से कोट, ठीक है, और क्या मूछ, ठीक है, दाढ़ी सपाट, है ना। सब वकील दिखने में ऐसे ही होते हैं, ठीक है। स्टीरियोटाइप बन गया इनके बारे में। देखो क्या हो रहा है, Aparesh Kumar Singh is new chief justice of Tripura high court. और अपरेश कुमार सिंह जो है वो त्रिपुरा हाई कोर्ट के नए क्या बन गए? चीफ जस्टिस बन गए। चीफ जस्टिस का मतलब त्रिपुरा हाई कोर्ट के हेड बन गए, है ना। देखो क्या बोल रहा है, justice Aparesh Kumar Singh has been appointed as the new chief justice of the Tripura high court, replacing justice Jaswant Singh who recently retired, ठीक है। तो जस्टिस जसवंत सिंह को क्या किया इन्होंने? रिप्लेस किया, है ना, और as a Tripura high court. तो पहले त्रिपुरा के हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस थे वो कौन थे? जस्टिस जसवंत सिंह थे। लेकिन जस, जस्टिस जसवंत सिंह जो है वो क्या हो गए? रिटायर हो चुके हैं। तो क्योंकि वो रिटायर हो गए तो उनकी जगह पर अब कौन आए? अब आए हैं जस्टिस अपरेश कुमार। आइए इनके बारे में और इन्फॉर्मेशन देखते हैं क्या हमारे पास। तो ये बोला कि the department of justice In the law ministry issued a notification stating that president that the president under the powers conferred by article 217 of the Indian Constitution of India, Indian Constitution या Article 217 of the Constitution of India has appointed Justice Aparesh Kumar Singh, who is a judge at the Jharkhand High Court, to assume the position of the Chief Justice of Tripura High Court with effect from the date he takes charge of the office. ठीक है, तो डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस, किसका department of justice? Law ministry का डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस जो है उसने क्या कर दिया, उसने एक प्रोक्लेमेशन निकाला है या उसने एक नोटिफिकेशन निकाला है और उस नोटिफिकेशन में उसने लिख दिया है कि जस्टिस अपरेश कुमार को जो है प्रेसिडेंट ने क्या कर दिया, अपॉइंट कर दिया as the chief justice of Tripura high court. ठीक है, और पहले ये झारखंड हाई कोर्ट में काम करते थे और ये कहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रेसिडेंट अपॉइंट करेगा chief justice of high courts को, तो इसको लिखा गया है आर्टिकल नंबर 217 ऑफ the Indian constitution में। तो 217 आर्टिकल के तहत प्रेसिडेंट ने इनको अपॉइंट भी कर दिया है और इनको बोला गया है कि भैया जल्दी जल्दी से ज्वाइन कर लो। ठीक है, और इनका टेन्योर, इनका टाइम पीरियड कब से स्टार्ट होगा, जब से ये ऑफिस को ज्वाइन करेंगे उस दिन से। ठीक है, तो ये था, समझ में आ गया क्या? समझ में आ गया तो जल्दी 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में। मुझे दो चीज़ का आंसर दोगे कि एक मुझे बताओगे कि जो chief justice of high court होता है, है ना, वो कितने एज तक रिटायर, मतलब उसकी रिटायरमेंट एज क्या है, ठीक है, और जो जज होता है, जज जज ऑफ द हाई कोर्ट, उसकी रिटायरमेंट की एज क्या है, है ना। दो क्वेश्चन पूछे मैंने आप लोगों को, chief justice of high court की रिटायरमेंट की एज और जज की रिटायर जस्टिस या जज ऑफ द हाई कोर्ट की रिटायर रिटायर रिटायरमेंट की एज क्या है, ये आप लोग बताएंगे मुझे कमेंट सेक्शन में वीडियो के नीचे। ठीक है, चलिए हिंदी में देख लेते हैं एक बार क्या हिंदी में क्या है। न्यायमूर्ति अपरेश कुमार सिंह को हाल ही में सेवानिवृत्त हुए न्यायमूर्ति जसवंत सिंह की जगह त्रिपुरा उच्च न्यायालय का नया मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। कानून मंत्रालय ने न्याय विभाग ने एक अधिसूचना जारी कर कहा कि राष्ट्रपति ने भारत के संविधान के अनुच्छेद 217 द्वारा प्रदत्त शक्तियों के तहत न्यायमूर्ति अपरेश कुमार सिंह को नियुक्त किया है, जो झारखंड उच्च न्यायालय में न्यायाधीश है। त्रिपुरा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश पदभार ग्रहण करने की तिथि से प्रभावी होंगे। ठीक है, और ये है अपरेश जी आपके सामने, जो कि त्रिपुरा के नए chief justice of the high court बने। समझ में आया तो जल्दी जल्दी से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं और देखते हैं हमारे पास हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन किस बारे में रहने वाला है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर कुछ इस तरीके का है, which of the following paintings recently received the GI tag. ठीक है, तो किस पेंटिंग को रिसेंटली जीआई टैग मिला है, तो फटाफट फटाफट से आंसर दीजिए और बताइए। Which of the following paintings recently received the GI tag. ठीक है, तो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग है, है ना, दो तीन दिन से हम लोग लगातार कर रहे हैं उसको, कल नहीं किया था शायद, परसों तेरसों भी हम लोगों ने किया था, है ना। बसोली पेंटिंग्स एक उसके बारे में किया था हम लोगों ने, ठीक है, कथुआ डिस्ट्रिक्ट से जो आती है जम्मू एंड कश्मीर से, है ना। और जीआई टैग के बारे में बनारसी पान वगैरह वगैरह देखा था हम लोगों ने, है ना, लंगड़ा आम वगैरह देखा था। एक और चीज़ को जीआई टैग मिला, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिला, ठीक है, ब्रांड बन गया एक और चीज़। जैसे ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग लग जाता है किसी चीज़ के ऊपर तो वो ब्रांड बन जाता है, ठीक है, और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी बन जाती है, मतलब उस जैसी चीज़ कोई और नहीं बना सकता। अगर किसी को सेम ऐसी वैसी चीज़ बनानी है तो परमिशन लेनी पड़ती है, है ना। तो which of the following paintings, इनमें से कौन सी पेंटिंग है जिसको क्या मिला, जीआई टैग मिला। निम्नलिखित में से किस पेंटिंग को हाल ही में जीआई टैग प्राप्त हुआ है? ऑप्शन है हमारे पास Mathura painting, Kerala murals, Madhubani paintings या गोंड पेंटिंग्स, ठीक है। तो इसमें से जल्दी जल्दी से आंसर बताइए कि सर आंसर क्या है। तो अगर आप लोगों को लग रहा है, अगर आप लोगों को लग रहा है कि आंसर तो है वो केरला मुराल से, है ना, चलो ज्यादा गंदा हो रहा है। अगर आप लोगों को लग रहा है कि आंसर जो है वो केरला मुराल से, ठीक है, तो आप लोग बिल्कुल हंड्रेड परसेंट क्या हो, रॉन्ग हो, बिल्कुल आंसर ये नहीं है। और अगर आप लोगों को लग रहा है क्या कि आंसर जो है मथुरा पेंटिंग से, तो हंड्रेड परसेंट रॉन्ग, रॉन्ग आंसर है इसका गोंड पेंटिंग्स, ठीक है। तो मथुरा पेंटिंग्स कहाँ की है? मथुरा पेंटिंग्स उत्तर प्रदेश की है, केरला पेंटिंग्स केरला की, केरला मुराल्स, है ना, और मधुबनी पेंटिंग्स कहाँ की है? बिहार की है, है ना। लेकिन गोंड पेंटिंग्स को मिला है जीआई टैग। और गोंड गोंड जो है एक ट्राइब है जो कि रहती कहाँ पर है, जो कि रहती है छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश वाले इलाके के, है ना, और खासकर मध्य प्रदेश में। तो गोंड पेंटिंग्स बिलोंग करती है मध्य प्रदेश को, और मध्य प्रदेश के कौन लोग, ट्राइबल्स, ट्राइबल्स क्या करते हैं, इन पेंटिंग्स को बनाते हैं। और इन्हीं, इसी पेंटिंग को अब मिल गया है क्या, जीआई टैग। और बहुत फेमस पेंटिंग्स है, बहुत अच्छी पेंटिंग्स बनाते हैं, फोटोज भी लेके आया हूँ, आप लोगों को दिखाता हूँ, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आया, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश। देखो दिख रही है क्या पेंटिंग्स, है ना, कैसे बनाई है। तो ये फीमेल है, इसका जूड़ा भी बना दिया इन लोगों ने, है ना। ये क्या मुर्गा टाइप भी बना दिया, मुर्गी है सॉरी, अंडे दे रही है ना, है ना, मुर्गा बोल रहा था तो, ठीक है। तो अंडे वगैरह भी बना दिए, कुछ और मुर्गियाँ भी दिखा दी। पीछे क्या देखो ढोल ताशे भी दिखा दिए। ये देखो ये क्या कर रहा है, बीट्स वगैरह बना रहा है, है ना। और ये देखो क्या कर रहा है, फार्मिंग वगैरह कर रहा है, ठीक है। ऊपर भी कुछ दिखाया गया, मधुमक्खी का छत्ता है क्या ये, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्या कर रहा है, सारी की सारी चीजें दिखा रहा है। तो एक डिफरेंट स्टाइल ऑफ पेंटिंग है ये भी, है ना। देखो क्या बोल रहा है, MP's Gond painting of painting acquires GI tag. Of कहाँ से आ गया, ठीक है, एक्वायर्स जीआई टैग। तो एमपी के, मध्य प्रदेश के गोंड पेंटिंग को क्या मिल गया, जीआई टैग मिल गया। The well known Gond painting of Madhya Pradesh has been granted the coveted geographical indication tag which safeguards and acknowledges the work of tribal artists. ठीक है, तो ट्राइबल पीपल बनाते हैं इसको। Acknowledges the work of tribal artists and requires approval from a committee for non-tribal artists to use the art. ठीक है, अब ये लोग क्या करते हैं, ये लोग करते हैं ये वाला आर्ट। कौन लोग, ट्राइबल पीपल या गोंड ट्राइब के जो लोग हैं वो गोंड पेंटिंग्स वगैरह बनाते हैं, ठीक है। लेकिन इनका कॉपी कॉपी कर करके दूसरे जो मॉडर्न आर्टिस्ट वगैरह है वो क्या करते हैं, बहुत पैसा कमाते हैं। लेकिन अब क्या मिल गया इनको, जीआई टैग मिल गया। अब इनकी तरह कोई मॉडर्न आर्टिस्ट अगर बना दिया तो उसके ऊपर फाइन लग जाएगा बहुत इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का, आगे ना, कि भैया तूने परमिशन ली थी इन लोगों से बनाने से पहले, नहीं ली परमिशन तो इसका मतलब गड़बड़ है, ठीक है। तो अब सीन क्या हो जाएगा, जो ट्राइबल वाले लोग हैं, ठीक है, एक तो उनके पास मनी वगैरह अच्छे से आएगा, है ना, क्योंकि उनकी चीज़ वही बनाएंगे वही बेचेंगे, ठीक है। और अगर किसी को परमिशन देनी है उनको तो वो लोग परमिशन दे सकते हैं, लेकिन उसके बदले में पैसा लेंगे वो, ठीक है। आगे देखो क्या बोल रहा है, the GI tag certifies that only the registered and authorised user is permitted to use the name of the popular product, ठीक है। और ये जो पॉपुलर प्रोडक्ट है गोंड पेंटिंग्स, ठीक है, इसका नाम भी कौन यूज कर सकता है, सिर्फ वो लोग जिसके पास परमिशन है, जिनको परमिशन दे सकी दे रखा है, ठीक है, उसके अलावा कोई नहीं कर सकता। मतलब अगर ट्राइबल्स चाहे तो ट्राइबल्स इस वाले पेंटिंग्स को अपने तक सीमित रख सकते हैं, है ना। आगे देखो क्या बोल रहा है, with the GI tag these paintings will receive recognition, a unique identity and a fair price. और ये क्या बोल रहा है कि इस जीआई टैग से इन पेंटिंग्स को क्या मिलेगा, इन पेंटिंग्स को रिकॉग्निशन मिलेगा, है ना, दुनिया में एक यूनिक आइडेंटिटी है इन लोगों की, और क्या फेयर प्राइस मिलेगा, अच्छा प्राइस मिलेगा इनको, ठीक है। बड़े आगे आगे बढ़ के देखते जरा से और क्या है अपने पास। ये देखो, ये वाली पेंटिंग देखो, ठीक है। तो क्या बनाया इन लोगों ने, डियर दिख रहा है, लग रहा है क्या तुम लोगों को, ये डियर्स लग रहे हैं, है ना। और ये क्या लग रहा है, ये चिड़िया वगैरह लग रहा है, और ये पेड़ की तरह बना रखा है, और पेड़ के ऊपर भी कौवे वगैरह बैठे हुए है ना। देखो क्या बोल रहा है, एमपी की गोंड पेंटिंग ने जीआई टैग हासिल किया। मध्य प्रदेश की प्रसिद्ध गोंड पेंटिंग को प्रतिष्ठ प्रतिष्ठित भौगोलिक संकेत जीआई टैग दिया गया है, जो आदिवासी कलाकारों के काम की सुरक्षा करता है और स्वीकार करता है, और कला का उपयोग करने के लिए गैर आदिवासी कलाकारों के लिए एक समिति से अनुमोदन की आवश्यकता होती है। जीआई टैग प्रमाणित करता है कि केवल पंजीकृत और अधिकृत उपयोगकर्ता को लोकप्रिय उत्पाद के नाम का उपयोग करने की अनुमति है। जीआई टैग मिलने से इन पेंटिंग्स को पहचान, विशिष्ट पहचान और उचित मूल्य मिलेगा, ठीक है। समझ में आ गया? समझ में आ गया है तो जल्दी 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि सर हंड्रेड परसेंट आ गया समझ में। पेपर में आता है तो धुर्राटे काट के आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ी सी और आप लोगों को फोटोज दिखाता हूँ। ये देखो, दिख रही है क्या? ये है गोंड पेंटिंग्स, गोंड पेंटिंग्स, है ना। तो इस तरीके के एक अलग यूनिक स्टाइल है इन लोगों का। ये देखो, है ना, ये लेडीज भी बना दी इन लोगों ने, साड़ी में भी बना दी, ठीक है, अलग अलग ड्रेसेस में भी बना दी। ये क्या है पीछे सुअर भाग रहा है क्या, वो भी बना दिया, पेड़ भी बना दिया, ठीक है। ये लड़का लड़की पता नहीं क्या कर रहे हैं यहाँ पे, मोर भी बना दिया ऊपर बैठा हुआ, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें दिख रही है आप लोग।
ठीक है, बड़े आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर कुछ इस तरीके का है, जल्दी से देखिए। Which among the following sanctuary records the first photographic proof of tigers. अब हुआ क्या है कि एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और उस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में पहली बार एक टाइगर देखा गया है, ठीक है, और उस टाइगर का फोटोग्राफिक एविडेंस भी मिला है, मतलब फोटो खींच के पता लग गया कि टाइगर है वहां पर, ठीक है। तो वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी क्या है, इसका मतलब अभी अभी टाइगर का सेंसस आया था, कल ही कल ही पढ़ाया मैंने आप लोगों को टाइगर सेंसस, जिसमें मैंने बताया आप लोगों को कि 3167 टाइगर्स हो गए 2022 के मिलाकर, है ना। तो 200 टाइगर्स बढ़े, ये भी बताया मैंने आप लोगों को, किसके मुकाबले में, 2018 के मुकाबले में 200 टाइगर्स जो है उसकी वृद्धि हुई है, बढ़ गया, इंक्रीज हुआ है, ठीक है। और एक टाइगर और मिल गया है, मतलब 2618 हो गए मतलब, है ना। देखो क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से किस अभयारण्य में बाघों का पहला फोटोग्राफिक सबूत दर्ज है? Hastinapur sanctuary, Nawabganj sanctuary, national Chambal sanctuary या सुहेलवा सेंचुरी। तो जल्दी जल्दी से आंसर दीजिए और बताइए कि आंसर क्या रहने वाला है। Suhelwa sanctuary, national Chambal sanctuary, Nawabganj sanctuary या हस्तिनापुर सेंचुरी। और ये सारी की सारी सेंचुरी जो है उत्तर प्रदेश में है। इसका मतलब ये उत्तर प्रदेश में एविडेंस मिला है हम लोगों को, उत्तर प्रदेश में। और अगर आप लोगों को आंसर लग रहा है कि सर 100% इसका आंसर क्या होने वाला है, नवाबगंज, नवाबगंज सेंचुरी, तो आप लोग रॉन्ग हो, रॉन्ग हो और दोबारा से रॉन्ग हो, आंसर इसका सुहेलवा, ठीक है। तो सुहेलवा सेंचुरी, सुहेलवा सेंचुरी जो है वो क्या है, वो ऐसी सेंचुरी है जहां पर हमें एविडेंस मिलता है किसका, टाइगर्स का, टाइगर्स का, है ना, टाइगर्स, टाइगर का, एक टाइगर का एविडेंस मिला है कि वहां पे टाइगर्स भी है, ठीक है। और अगर एक है इसका मतलब और भी होंगे, है ना। और बहुत बड़ी सेंचुरी, ऐसा नहीं है कि छोटी सेंचुरी, दो तीन डिस्ट्रिक्ट्स कवर करती है वो, ठीक है। चल देखो क्या बता रहा है इसके बारे में, ठीक है। ऐसी कुछ फोटो मिली है, है ना, देखिए क्या बता रहा है। UP's Suhelwa sanctuary record first photographic proof of tigers, ठीक है। तो सबसे पहला फोटोग्राफिक प्रूफ दिया है कि यहाँ पर भी टाइगर्स है। According to a recent census report on tigers in the country, Suhelwa Wildlife Sanctuary has been identified as a new area where photographic evidence of tigers has been captured for the first time. और यहाँ पर पहली बार टाइगर्स मिले और पहली बार टाइगर्स होने के एविडेंस, अरे तेरे दोनों इकट्ठा सही लग रहे हैं यार, है ना। देखो जरा फोटो खींच लो, ऐसा बढ़िया लगेगा एकदम, है ना, दो शेर एक साथ। खैर देखो क्या बोल रहा है, where photographic evidence of tigers has been captured for the first time. और पहली बार क्या हुआ है, photographic evidence of tigers Suhelwa national sanctuary से हम लोगों को मिलती है, ठीक है। आई क्या हो रहा है, the sanctuary was established in 1988। तो सुहेलवा सेंचुरी के बारे में क्या होता है कि सुहेलवा सेंचुरी जो है ये 1988 में एस्टेब्लिश हुई है and is located in Shravasti. और कहाँ पर लोकेटेड है, श्रावस्ती में लोकेटेड है, श्रावस्ती, ठीक है। अयोध्या का ही पुरा पुराना नाम था क्या श्रावस्ती बोला जाता था, है ना। Located in Shravasti, Balrampur and Gonda districts of Uttar Pradesh. तो गोंडा डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ उत्तर प्रदेश, बलरामपुर डिस्ट्रिक्ट और श्रावस्ती श्रावस्ती डिस्ट्रिक्ट, इन तीनों में ये वाली जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये फैली हुई है। 1988 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। It spans across 452 square kilometer and is positioned on the border of India and Nepal. तो ये क्या बोल रहा है कि चार सौ बावन स्क्वायर किलोमीटर का इसका एरिया है पूरा पूरा के पूरा, और आ, इंडिया और नेपाल के बॉर्डर पे ये सेंचुरी पड़ती है। It is renowned for its natural resources and named after King Suheldev. ठीक है, और क्या बोल रहा है कि इसको जाना जाता है किस लिए? इसको जाना जाता है फॉर इट्स नेचुरल रिसोर्सेज, इसके यहाँ के नेचुरल रिसोर्सेज के लिए जाना जाता है इसको। और किंग सोहेल देव, किंग सोहेल देव के नाम पर, किंग सोहेल देव जो है आ, इन, इनके नाम पर क्या रखा गया है, इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का नाम रखा गया। आइए हिंदी में देखते हैं, फटाफट फटाफट से देखते हैं हमारे पास क्या इन्फॉर्मेशन है हिंदी में। ये है टाइगर जिसकी फोटो हमें मिली है। देखो क्या बोल रहा है, यूपी के सुहेलवा अभयारण्य में बाघों का पहला फोटोग्राफिक सबूत दर्ज किया गया है। देश में बाघों पर हाल ही की एक जनगणना रिपोर्ट के अनुसार सुहेलवा वन्य जीव अभयारण्य की पहचान एक नए क्षेत्र के रूप में की गई है, जहां पहली बार बाघों के फोटोग्राफिक साक्ष्य लिखे गए हैं, लिए गए हैं। अभयारण्य 1988 में स्थापित किया गया था और उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती, बलरामपुर और गोंडा जिलों में स्थित है। यह चार सौ बावन वर्ग किलोमीटर में फैला है और भारत और नेपाल की सीमा पर स्थित है। यह अपने प्राकृतिक संसाधनों के लिए प्रसिद्ध है और इसका नाम राजा सोहेलदेव के नाम पर रखा गया है। तो समझ में आ गया है क्या? और समझ में अगर आ गया है तो दिखा दिखाओ दिखाओ जल्दी जल्दी से मुझे अपने अंगूठे और बोलोगे सर हंड्रेड परसेंट समझ में आ गया है, सोहेल देव के बारे में पेपर में आता है तो हम लोग करके आ जाएंगे। ठीक है, बड़े आगे आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास क्या क्वेश्चन रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर कुछ इस तरीके का है, जल्दी जल्दी से देखिए क्या क्वेश्चन है। Which among the following state government launched the Sanjeevani project to ensure that livestock is provided quality treatment in a time bound manner? ठीक है, तो अब सीन क्या है कि किसी को, किसी एक स्टेट में ने एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है और इस प्रोजेक्ट का नाम है संजीवनी प्रोजेक्ट। तो संजीवनी प्रोजेक्ट में क्या किया जाएगा, जितने भी लाइव स्टॉक्स है, लाइव स्टॉक मतलब कैटल है जितना है ना, मतलब क्या गाय है, भैंस है, है ना, और क्या इन दोनों के पति है, मतलब बैल है, झोटा है, या रेड़ा बोलते हैं अलग अलग जगह, रेड़ा झोटा है ना, भैंसा, ठीक है, जो भी बोलते हैं तुम्हारे रीजन में, ठीक है, तो वो लोग है, तो वो लोग बहुत इंपॉर्टेंट है, किस लिए, फार्मिंग में इंपॉर्टेंट है, उसके साथ साथ गाय भैंस से दूध वगैरह देती है, ठीक है, तो बीमार भी हो जाती है, जैसे अभी बीच में एक बीमारी चल रही थी गायों में भैंसों में, तो बहुत सारे गाय वगैरह भैंस वगैरह मर रहे थे, है ना, खास करके गाय मर रही थी, है ना, लंपी डिजीज थी ना, वो क्या हो रहा था, बहुत सारे अ, अंद, अंदर से भी घाव हो जाते थे और बाहर से भी घाव हो जाते थे और फिर गाय वगैरह मर जाती थी और इंसानों में फैल रही थी, लेकिन इंसानों में घातक नहीं था, ये फैटल नहीं था, मरते नहीं थे इंसान इससे। तो संजीवनी प्रोजेक्ट स्टार्ट किया और संजीवनी प्रोजेक्ट में किसी एक स्टेट की जो गवर्नमेंट है वो क्या करेगी, वो लाइव स्टॉक को इमरजेंसी में या किसी भी हालत में जल्दी से जल्दी प्रोटेक्शन देने की और जल्दी से जल्दी क्या उसको ट्रीटमेंट देने का काम करेगी संजीवनी प्रोजेक्ट, ठीक है। तो ये संजीवनी प्रोजेक्ट स्टार्ट किस स्टेट में हुआ ये पूछा है। निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने पशु धन को समयबद्ध तरीके से गुणवत्तापूर्ण उपचार प्रदान करने के लिए संजीवनी परियोजना शुरू की है? बड़ी मुश्किल है भैया। ऑप्शन है हमारे पास पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड या उत्तर प्रदेश। तो फटाफट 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 से आंसर दीजिए और बताइए कि आंसर क्या है। अगर आप लोगों को लग रहा है कि सर बहुत टाइम बाद पंजाब देखने को मिल रहा है ऑप्शन में और यही आंसर होगा, तो आप लोग हंड्रेड परसेंट क्या हो, राइट नहीं हो, रॉन्ग हो। और अगर आप लोगों को लग रहा है कि सर उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, अभी अभी एक आंसर हम लोगों ने उत्तर प्रदेश का देखा है ना, सोहेल देव, तो क्या उत्तर प्रदेश है इसका आंसर भी? बिल्कुल हंड्रेड परसेंट रॉन्ग, रॉन्ग आंसर है इसका क्या, हिमाचल प्रदेश, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश की सरकार ने स्टार्ट किया है क्या, प्रोजेक्ट संजीवनी या संजीवनी प्रोजेक्ट, ठीक है। आइए देखते हैं इसके बारे में क्या इंफॉर्मेशन है हमारे पास। देखो इधर है ना, तो देखो ये एम्बुलेंस वगैरह भी स्टार्ट करिए, किसी गाय भैंस को या किसी भी पशु को क्या होता है, लाइव स्टॉक को, किसी भी लाइव स्टॉक को अगर प्रॉब्लम आती है तो ये लोग क्या करेंगे, इमरजेंसी में जाएँगे और मदद करेंगे, है ना। संजीवनी प्रोजेक्ट को झंडी भी दिखाई जाती है। देखो क्या बोल रहा है, Himachal Pradesh launched Sanjeevani project. The economy of Himachal Pradesh is predominantly reliant on agriculture and animal husbandry. तो ये क्या बोल रहा है कि हिमाचल प्रदेश की जो इकोनॉमी है वो डिपेंड करती है किस पे, तो हिमाचल प्रदेश की इकोनॉमी डिपेंड करती है किस पे, एग्रीकल्चर पे और एनिमल हस्बेंड्री पे। एनिमल हस्बेंड्री और एग्रीकल्चर से ही सबसे सबसे ज्यादा पैसा आता है हिमाचल प्रदेश की इकोनॉमी में। दूसरा क्या हो रहा है, the rural households in the state consider livestock care as crucial aspect given the livestock population of approximately 4.41 million। तो ये क्या हो रहा है कि अगर रूरल हाउस होल्ड की बात करें, मतलब गाँव की बात करें किसके, हिमाचल प्रदेश के, तो यहाँ पर अगर state consider the livestock care as a crucial aspect, तो हिमाचल प्रदेश के गांव में, हिमाचल प्रदेश के क्या किसी भी गांव में चले जाओ आप इंडिया के, ठीक है, तो लोग जो है अपने पशुओं को बहुत अच्छे से क्या करते हैं, पालते हैं, ठीक है, और उनकी केयर करना बहुत अच्छा भी माना जाता है, प्लस उसके साथ साथ क्या एक crucial aspect of the society माना जाता है कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है सोसाइटी की, है ना। क्यों? क्योंकि वो भी सोसाइटी के पार्ट है। तो क्या बोल रहा है, consider livestock care as a crucial aspect given the livestock population is approximately 4.41 million। तो क्या बोल रहा है ये, 4.41 मिलियन मतलब लगभग लगभग कितने, 44 लाख क्या है यहाँ पर लाइव स्टॉक है, कहाँ पर, हिमाचल प्रदेश में। और हिमाचल प्रदेश में एनिमल हस्बेंड्री से और कहाँ से, एनिमल हस्बेंड्री और एनिमल हस्बेंड्री के साथ साथ एग्रीकल्चर से बहुत ज्यादा पैसा आता है, है ना।
आई क्या बोला देखो, the state government has initiated a project named Sanjeevani to uplift the livelihood of small dairy farmers and livestock owners. और इसी वजह से स्टेट गवर्नमेंट ने क्या करा है, एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है जिसका नाम है संजीवनी, जो क्या करेगा, uplift the livelihood of, of small dairy farmers और स्मॉल डेयरी फार्मर्स और लाइवस्टॉक ओनर्स, लाइवस्टॉक मतलब कैटल ओनर्स को क्या दे रहा है, ये राहत दे रहा है, ठीक है। कैसे राहत देगा? तो project aims to enhance the lives of farmers by providing them with convenient and high quality livestock. तो क्या बोल रहा है कि फार्मर्स का, का जो लाइफ है, फार्मर्स की लाइफ मतलब इंसानों की नहीं, फार्मर्स, जैसे कोई एक फार्मर है तो कितने दिन फार्मर रहता है, है ना, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, चालीस साल, मरने तक, है ना। तो बीच में छोड़ के भी चले जाते कई लोग कि भैया फार्मिंग नहीं हो रही, कुछ और करके देखते हैं, ठीक है। तो फार्मर्स का क्या बढ़ाने के लिए, टाइम पीरियड बढ़ाने के लिए, लाइफ बढ़ाने के लिए, to enhance the life of farmers by providing them with convenient and high quality livestock. तो उनको क्या करेंगे, क्या करेंगे प्रोजेक्ट संजीवनी के अंडर में हाई क्वालिटी और अच्छे नस्ल के क्या लाइव स्टॉक वगैरह प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। Live stock care services provide करेंगे, है ना, live stock care services provide provide करेंगे एट their door step. मतलब हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, कॉल करना पड़ेगा। अभी इनका जो कॉलिंग नंबर है वो टोल फ्री नंबर है, और टोल फ्री नंबर जो है वो अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ, ठीक है, इसी वजह से मैं लाया भी नहीं, ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट ने रिलीज नहीं करा अभी तक। दूसरा क्या बोल रहा है, यूटिलाइजिंग टेलीमेडिसिन एंड टेक्नोलॉजी। तो ये बोल रहा है कि high quality live stock services देंगे हम लोगों को और केयर सर्विसेज देंगे, अपने डोर स्टेप तक देंगे हिमाचल प्रदेश वाले लोगों को, हमें तो नहीं। यूटिलाइजिंग टेलीमेडिसिन एंड टेक्नोलॉजी, और टेलीमेडिसिन इसमें, इसमें इस्तेमाल किया जाएगा, टेक्नोलॉजी के इसमें इस्तेमाल करी जाएगी ताकि लाइव स्टॉक की लाइफ बढ़ जाए और लाइव स्टॉक की लाइफ बढ़ने की वजह से फार्मर की लाइफ बढ़ जाए, ठीक है, प्रोडक्शन भी बढ़ेगा फिर, है ना, फिर प्रॉफिट भी आएगा, ठीक है। तो ये सब सोच के इसको स्टार्ट किया गया। This will aid in reducing the turn around time for services and potentially prevent outbreaks. और ये क्या बोल रहा है कि इससे क्या हो जाएगा कि मदद मिलने की जो आ, जैसे फॉर एग्जांपल किसी जानवर को कुछ होता है तो पहले तो जल्द बड़ी जल्दी पता नहीं चलता, फिर वो जब गिरता वगैरह है, तड़पता वगैरह है, तब पता चलता है कि भैया उसको कुछ हो रहा है, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में एकदम से किसको कॉल करे, तो पहले ही क्या कर दिया, ये लोग नंबर प्रोवाइड करेंगे, उस पर कॉल करो और इमरजेंसी में वो जो है एम्बुलेंस वगैरह आएगी और क्या करेगी, ट्रीटमेंट वगैरह देगी, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है, this will aid in reducing the turn around time for services. तो जितना भी टाइम लगता है सर्विस प्रोवाइड करने में, है ना, तुम लोग जानवर को उठा के लेके जाते हो तो वो बहुत बड़ा प्रोसेस हो जाता है कि तुम जानवर को उठा के कहीं मत लेकर जाओ, कॉल कर दो, हम ही आ जाएंगे, ठीक है। एंड पोटेंशियली प्रिवेंट आउटब्रेक्स, और आउटब्रेक्स वगैरह, आउटब्रेक वगैरह मतलब वायरसेस वगैरह को क्या करेंगे, प्रोटेक्ट करने की ये लोग कोशिश करेंगे कि वायरसेस वगैरह ना फैले, किसमें, एनिमल्स में, लाइव स्टॉक्स में, ठीक है। तो इस तरह की कुछ एम्बुलेंस वगैरह भी रिलीज करी है इन लोगों ने, ठीक है, माला वगैरह पहनाई गई है एम्बुलेंस को।
बढ़े आगे देखो इधर, तो लाइव स्टॉक्स, ये हिमाचल प्रदेश की एक फोटो है जहाँ पर बहुत सारे लाइव स्टॉक है, है ना। कितने, चवालीस लाख कैटल्स है हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश की अर्थव्यवस्था मुख्य रूप से कृषि और पशुपालन पर निर्भर है। लगभग चार दशमलव इकतालीस मिलियन पशुधन आबादी को देखते हुए राज्य के ग्रामीण परिवार पशुधन की देखभाल को एक महत्वपूर्ण पहलू मानते हैं। राज्य सरकार ने छोटे डेयरी किसानों और पशुपालकों की आजीविका के उत्थान के लिए संजीवनी नामक एक परियोजना शुरू की है। इस परियोजना का उद्देश्य टेलीमेडिसिन और प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हुए किसानों को उनके घर पर सुविधाजनक और उच्च गुणवत्ता वाली पशुधन देखभाल सेवाएं प्रदान करके उनके जीवन को बेहतर बनाना है। यह सेवाओं के लिए टर्न अराउंड समय को कम करने और संभावित प्रकोपों को रोकने में सहायता करेगा। ठीक है, समझ में आ गया? समझ में आ गया है तो जल्दी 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 से दिखाओ मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि सर हंड्रेड परसेंट आ गया समझ में, कोई दिक्कत नहीं है, पेपर में आता है तो कर लेंगे कि हिमाचल प्रदेश ने स्टार्ट करी है संजीवनी प्रोजेक्ट, आया कि नहीं आया समझ में। ठीक है, न्यूज़ को जब समझ के करते हैं ना, ठीक है, तो याद रहती है लॉन्ग टाइम तक। ठीक है, अब सिर्फ मैं आऊँ तुम्हें संजीवनी प्रोजेक्ट कहाँ पे स्टार्ट हुआ है, हिमाचल प्रदेश, नेक्स्ट न्यूज़, तो फायदा नहीं है, है ना। इस वजह से न्यूज़ कम लेके आता हूँ, लेकिन ऑथेंटिक पेपर में आने वाली न्यूज़ लेकर आता हूँ आप लोगों के लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर कुछ इस तरीके का है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Prime Minister Narendra Modi launch the first Vande Bharat Express train of which state. ठीक है, तो कौन से स्टेट की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस जो है वो रिलीज करी है रिसेंटली प्रधानमंत्री मोदी ने? तो प्रधानमंत्री मोदी ने फिफ्टींथ, याद रखना फिफ्टींथ क्या करी है, वंदे भारत मेट्रो, वंदे भारत मेट्रो को क्या दिखा दिया है, हरी झंडी दिखा दी है। ठीक है, अच्छा एक और चीज प्रधानमंत्री मोदी के बारे में हम लोगों ने अभी करा था कि प्रधानमंत्री मोदी ने अभी अभी जस्ट किसको, आ, दो वंदे भारत ट्रेन को क्या कर दिया, रिलीज कर दिया। और वो दो वंदे भारत ट्रेन कौन सी कौन सी थी, एक थी कौन सी, एक थी सिकंदराबाद बाद से त्रिपुरा जाने वाली, है ना, और एक थी कौन सी, एक जनवरी में गई थी वो सिकंदराबाद से विशाखापट्टनम वाली, है ना, और भोपाल और दिल्ली वाली भी करी थी अभी हम लोगों ने लेटेस्ट। ठीक है, सबसे लास्ट वाली फोर्टीन जो हम लोगों ने करी वो कौन सी थी, सिकंदराबाद से तिरु, तिरुपति वाली, है ना, जो तेलंगाना से आंध्र प्रदेश जाती है। ठीक है, और लगभग लगभग कितना साढ़े तीन घंटे का टाइम कम करती है, है ना, पहुंचने में। अब एक कोई नया स्टेट है इनमें से, है ना, तमिलनाडु, राजस्थान, ओडिशा और वेस्ट बंगाल, इनमें से कोई एक स्टेट है जहां पर इस स्टेट की सबसे पहली सबसे पहली क्या स्टार्ट हुई है, आ, सबसे पहली वंदे भारत एक्सप्रेस स्टार्ट हुई है और प्रधानमंत्री मोदी उस स्टेट में पहुंच नहीं पाए थे, तो प्रधानमंत्री मोदी ने क्या करा, ऑनलाइन चले गए लाइव, और लाइव इन्होंने झंडी दिखाई है, ठीक है। सब कुछ इनॉग्रेट कर दूंगा, सब कुछ फ्लैग ऑफ कर दूंगा, कहना है किसका, प्रधानमंत्री मोदी का। देखो क्या बोल रहा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का शुभारंभ किया? ऑप्शन है हमारे पास तमिलनाडु, राजस्थान, ओडिशा या वेस्ट बंगाल। तो जल्दी जल्दी से आंसर आंसर दीजिए और बताइए कि आंसर क्या होने वाला है। अगर आप लोगों को लग रहा है कि सर आंसर इसका हंड्रेड परसेंट रहने वाला है तमिलनाडु, तो आप लोग हंड्रेड परसेंट क्या हो, रांग रांग रांग, आंसर है राजस्थान। तो पहला राजस्थान, राजस्थान जो है यहाँ पर इसकी सबसे पहली वंदे भारत मेट्रो स्टार्ट हुई है। आज आइए इसके बारे में फटाफट से इंफॉर्मेशन लेते हैं। ये है वंदे भारत मेट्रो, है ना, पूरे के पूरे इंडिया में कलर वगैरह सब सेम ही है इसका। देखिए क्या बोल रहा है, Prime Minister Modi flags off Rajasthan first Vande Bharat Express train. Prime Minister Narendra Modi launched Rajasthan first Vande Bharat Express train via video conferencing with which is the fifteenth such train in the country. तो पंद्रहवीं वंदे भारत ट्रेन जो है वो आ गई है, और पंद्रहवीं वंदे भारत ट्रेन जो है आ, वो क्या है, नरेंद्र मोदी जी ने क्या कर दिया, उसको फ्लैग ऑफ कर दिया, ठीक है। आए क्या बोल रहा है, ये राजस्थान की पहली है, ये राजस्थान की पहली है। The regular service of the Vande Bharat train will begin on April thirteen, ठीक है। तो April थर्टीन से इसकी रेगुलर सर्विस स्टार्ट भी होगी। And it will operate between Ajmer and Delhi cantonment, ठीक है। तो अजमेर से दिल्ली कैंट जाएगी, अजमेर से दिल्ली कैंट जाएगी, which stops in Jaipur, Alwar and Gurgaon, ठीक है। तो जयपुर, अलवर और गुरुग्राम में क्या करेगी, ये रुक जाएगी, ठीक है। The fact that it will cover the distance between Delhi cantonment and Ajmer in five hours and fifteen minutes is impressive. और पाँच घंटे और पंद्रह मिनट्स में, पंद्रह मिनट में क्या करेगी, दिल्ली और अजमेर के बीच का डिस्टेंस ये कवर करेगी, जो कि बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है, क्योंकि लगभग लगभग दस ग्यारह घंटे लगते हैं, ठीक है, अजमेर से दिल्ली। आगे देखो क्या बोल रहा है, Moreover, the Ajmer Delhi Cantonment Vande Bharat Express is also the world's first semi-high speed passenger train to operate on high-rise overhead electric territory, which is a significant achievement. और इलेक्ट क्या क्या कहते हैं इसको, ये कह रहा है कि ये ऑपरेट किस पे करेगी, ये पहली सेमी हाई स्पीड से चलने वाली ट्रेन है जो कि ऑपरेट करेगी on high rise overhead electric territory, ठीक है। तो high rise overhead electric territory पे चलने वाली ये इंडिया की नहीं वर्ल्ड की क्या है, पहली semi semi high speed passenger train, ठीक है। चलिए, तो कहाँ से कहाँ जा रही है ये, दिल्ली कैंटोनमेंट से जाएगी ये कहाँ पर, अजमेर। और बीच में कहाँ कहाँ रुक रही है ये, तो ये जयपुर रुक रही है, इसके साथ साथ ये अलवर रुक रही है, है ना, अलवर, और फिर ये रुकेगी डायरेक्ट गुड़गांव, और गुड़गांव के बाद दिल्ली, है ना। तो तीन चार स्टॉप है बस इसके। हिंदी में देख लेते हैं एक बार क्या बता रहा है। ये देखो प्रधानमंत्री मोदी जी झंडा दिखाते हुए हरा, है ना।
ये भी देख लो, देखो क्या बता रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से राजस्थान की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत की, जो देश की पंद्रहवीं ऐसी ट्रेन है। वंदे भारत ट्रेन की नियमित सेवा 13 April से शुरू होगी और यह जयपुर, अलवर और गुरुग्राम में स्टॉप के साथ अजमेर और दिल्ली छावनी के बीच चलेगी। तथ्य यह है कि यह दिल्ली छावनी और अजमेर के बीच पाँच घंटे और पंद्रह मिनट में दूरी तय करेगी। इसके अलावा अजमेर दिल्ली छावनी Vande Bharat express high rise overhead electric O H E क्षेत्र पर चलने वाली दुनिया की पहली semi high speed passenger train भी है, जो एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है। समझ में आ गया? समझ में आ गया है तो जल्दी जल्दी से दिखाओ मेरे मुझे अपने अंगूठे और बोलो कि हाँ सर आ गया समझ में। ये बताओ कि नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या, देखते पहले अपने पास। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं है तो इसका मतलब अपना जो आ, ये है क्या है, रिकॉर्डिंग यहीं पर खत्म होती है, ठीक है। साढ़े पाँच बजे मिलेगी आपको रिकॉर्डिंग ये, है ना। खैर तो चार बजे वाली वीडियो आप लोगों ने देखी ली होगी, जीके की वीडियो आई है आज, है ना। तो ध्यान सुनो, इंपॉर्टेंट चीज क्या, प्रतिज्ञा 2.0 स्टार्ट हो गया अपना, प्रतिज्ञा 2.0। और प्रतिज्ञा 2.0 में क्या करना है अपने को, एनरोल करना है किसके लिए, सीयूईटी के लिए, जिसकी अभी तक तैयारी अच्छे से नहीं हुई है तो सीयूईटी के लिए ज़रूर ज़रूर प्रतिज्ञा 2.0 में एनरोल कर लेना। सीयूईटी एग्जाम तक चलने वाला बैच है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बैच है। और प्रतिज्ञा 2.0 में एनरोल करने के लिए जो कोड आपको इस्तेमाल करना है वो इस्तेमाल करना है क्या, Y seven four two, Y seven four two ये वाला कोड इस्तेमाल करना है। इस वाले कोड, ये वाला कोड डालते ही क्या हो जाएगा, ये वाले कोड डालते ही आप लोगों को 21% का बम्पर डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। सर कहाँ डालना है ये वाला कोड, अभी बताता हूँ। क्या कर रहा है अपने को, एग्जिट करना है, ठीक है। जल्दी से एग्जिट करो और जाओ किस पे, गूगल बाबा पे। जैसे ही गूगल बाबा पे जाएंगे अपन, ठीक है, वैसे ही क्या होगा, वैसे ही अपने को यहाँ पर दिखेगा अड्डा 24/7 लिख देना। जैसे ही अड्डा 24/7 लिख, लिखोगे वैसे ही क्या आ जाएगा, ये वाला ऑप्शन आ जाएगा, Adda 24/7 India's leading government job preparation platform. इसके ऊपर टिक करते ही क्या होगा, ऊपर ऑल कोर्सेज का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर क्लिक करो। जैसे ही क्लिक करोगे वैसे ही यहाँ पर आएगा अंडर ग्रेजुएट एंट्रेंस एग्जाम, इसके ऊपर क्लिक करो। जैसे इस पर क्लिक करोगे सीयूईटी का ऑप्शन दिखेगा, सीयूईटी के ऊपर क्लिक करो, ठीक है। अलग अलग स्ट्रीम्स की बात है यहाँ पर, साइंस स्ट्रीम, साइंस स्ट्रीम के हो तो साइंस वाला सिस्टम है, कॉमर्स वाले हो तो कॉमर्स का सिस्टम है, आर्ट्स वाला बैच लेना चाहते हो तो आर्ट्स वाला बैच भी ले सकते हो आप लोग। तो मान लो कि आप लोग क्या है, आर्ट्स वाला बैच लेना चाहते हो तो आर्ट्स के ऊपर क्लिक करिए, ठीक है। सेम चीज़ सब में चल रही है, है ना। प्रतिज्ञा बैच बंद हो गया, प्रतिज्ञा 2.0 17 तारीख से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। तो प्रतिज्ञा दो टू पॉइंट ओ हमें दो बैचेस में दिख रहा है, एक ये वाला बैच सेक्शन वन और एक ये वाला बैच सेक्शन टू। तो इन दोनों में फ़र्क क्या है, इन दोनों में फ़र्क बस इतना है कि इसमें जो बड़े वाला बैच दिखता है हमें, सेक्शन वन जो दिख रहा है, इसमें आपको क्या कहते हैं, history, polity, economics, pol history, pol science, economics और ज्योग्राफी के साथ साथ जनरल टेस्ट और किसकी, हिंदी इंग्लिश की भी तैयारी करवाई जाएगी। और दूसरी तरफ ये वाला जो बैच है इसमें सिर्फ और सिर्फ आपके डोमेन सब्जेक्ट की, मतलब हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स की तैयारी करवाई जाएगी। मान लो कि आपको ये वाला कोर्स लेना है, ठीक है, तो इस वाले कोर्स में, इस वाले कोर्स में कितना, बाय नाउ पे जाइए, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन इसके बारे में साइड में लिखी हुई है, यहाँ पे लिखी हुई है सारी की सारी इन्फॉर्मेशन, है ना, कौन कौन क्या क्या पढ़ाएगा। तो इसमें पॉलिटिकल साइंस आप लोगों को मैं ही पढ़ाऊंगा, ठीक है। और सेम चीज़ कॉमर्स वालों के लिए जाता है, सेम चीज़ आर्ट्स वालों के लिए जाता है, सेम चीज़ किसके लिए, साइंस वालों के लिए जाता है, ठीक है। तो आप लोग क्या करिए, बाय नाउ पे जाइए। जैसे ही बाय नाउ पे जाएंगे तो इसकी ओरिजिनल कॉस्ट देखिए हम हमें जो कि दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की है। यहाँ पर पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट दे रहा है, इसके ऊपर अप्लाई कर दीजिए तो आपको कितना, दो हज़ार पाँच सौ पचास रुपये का ये वाला कोर्स पड़ जाएगा, मतलब कि चार सौ पचास रुपये आप लोग बच रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर मेरे वाला कोड लगाओगे तो और भी पैसे बचेंगे आपके। कितने पैसे बचेंगे देखो इधर ज़रा, मेरे वाला अगर कोड लगाओगे आप लोग तो मेरे वाला कोड क्या है, Y seven four two, Y seven four two. जैसे ही Y seven four two apply कर दोगे तो Y seven four two apply करते करते ही आपके पाँच सौ दस रुपये बच जाएंगे, मतलब साठ रुपये और बच रहे हैं आपको। तो ये वाला कोर्स आपको दो हज़ार चार सौ नब्बे रुपये के आसपास आ जाएगा। इसके ऊपर कंटिन्यू कर लेना, बाय नाउ कर लेना, यहाँ पे अपना full name, phone number, email डाल देना और कंटिन्यू करके पैसा दे देना, ठीक है। और क्लासेस जो है इसकी सत्रह तारीख से स्टार्ट है। आशा करता हूँ कि आपको आज वाला लेक्चर जो है वो बहुत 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 पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों को दिखाइए, मुझे दिखाइए, बहुत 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 सारा प्यार। और ऐसे ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लेकर मैं मोइन पठान, आपका अपना जीतू भैया, आपके सामने रोज़ आता रहूँगा। तब तक के लिए मोइन पठान आप सबसे कहता है जय हिंद।